नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? Beautiful success story लेकर के आई हूँ। ये जो सक्सेस स्टोरी है ना, ये Samne wale Insan के दिमाग को बदल देने की सक्सेस स्टोरी है और ये सिर्फ और सिर्फ इन्होंने लव वाइब्रेशन और एफर्मेशन से किया है। आपको ये सक्सेस स्टोरी ज़रूर सुननी चाहिए अगर आप भी किसी और के ऊपर कुछ काम करना चाहते हो तो। हेलो शांभवी दीदी, मैं दिल्ली से हूँ, मेरी एज 23 है और मेरी पूरी फैमिली गाँव से बिलोंग करती है। हम लोग यहाँ पर 4 साल पहले ही आए और उसके बाद यहीं पर हम लोग सेट हो गए हैं। इसलिए मैं अभी आपको जो सक्सेस स्टोरी लिख रही हूँ वो दिल्ली से लिख रही हूँ, लेकिन मेरा पूरा परिवार यूपी के एक छोटे से गाँव से बिलोंग करता है। मैं अब यहाँ पर पढ़ रही हूँ और मैं पढ़ाई में बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ और मैं आगे भी बढ़ना चाहती थी, लेकिन क्योंकि मेरा फैमिली बैकग्राउंड बहुत छोटे माइंडसेट वाला है तो उनको मेरी शादी की जल्दी लग गई थी और जब मैं 20 साल की थी तब से ही वो लोग शादी-शादी चिल्ला रहे थे और उनका ये भी का-, कहना था कि हमारे गांव में सबकी ही शादी हो चुकी है, सिर्फ मैं बची हूँ। अब ज़बरदस्ती में इन्होंने कोई लड़का गांव से ही देखा और उसी से मुझे मे-, ब-, बिना बताए मेरी शादी भी पक्की कर दी। और एंगेजमेंट हमारे यहाँ पर शहरों की तरह नहीं होती है तो वो भी पीछे-पीछे ही हो गई और मुझे घर पर पता चला। मैं बहुत ज़्यादा रोई, मैंने अपने लिए कोई स्टैंड भी नहीं लिया और मैंने रो रो करके आपके वीडियो के नीचे बहुत बार कमेंट किया। तब आपका एक कमेंट पे रिप्लाई आया कि अपने लिए स्टैंड लो। उसी रात मैं घर पर खूब लड़ी, अपने पापा को बहुत बोला, अपने बड़े भैया को भी बोला। मेरे बड़े भैया बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंसान हैं, लेकिन वो भी पुरानी सोच के ही इंसान हैं। मैंने सोचा मैं इन लोगों को कैसे समझाऊं। मैंने ये भी कहा कि मैं मर जाऊंगी और दूसरे लोगों का घर भी बर्बाद कर दूंगी और शादी के बाद भी यहीं आकर के पड़ी रहूंगी, फिर भी लगता है आपको मेरी शादी करनी है तो कर दो। वो लोग मेरी तब भी कोई भी बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे। मैं हाथ जोड़ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रही थी कि प्लीज़ मुझे पढ़ने दो, मुझे शादी अभी नहीं करनी है, मुझे सिर्फ 2 साल का और टाइम दे दो, जब मैं 25-26 की हो जाऊंगी तब आराम से शादी कर देना, मैं तब कुछ भी नहीं कहूँगी, प्लीज़ मुझे पढ़ने का टाइम दे दो। लेकिन वो लोग मेरी एक भी बात नहीं सुन रहे थे। इसी बीच में मेरे ऊपर हाथ भी उठा दिया। फिर मैं रोते-रोते गई और सो गई। मन में डिसाइड कर चुकी थी चाहे कुछ भी हो जाए मैं उस शादी में नहीं बैठने वाली, मैं कुछ भी करूँगी पर मैं वो शादी नहीं करूँगी, ऐसा ही मन में सोच रही थी। लेकिन मेरा रोना नहीं रुक रहा था। फिर रोते-रोते ही मैंने अपने आप को शांत किया, डीप ब्रीदिंग करी, आपका वीडियो देखने लगी तो होओपोनोपोनो प्रेयर का वीडियो आया। मैंने होओपोनोपोनो प्रेयर करते समय फील किया कि मैंने बिल्कुल सही एक्शन ले लिया है। अब मुझे अपने बड़े भैया को लव वाइब्रेशन भेजने का मन किया, मैंने उनको लव वाइब्रेशन भेजी। दूसरे दिन घर का माहौल बहुत नेगेटिव था, पर फिर भी मैंने अपने घर पर जो चाय बनाई उसके अंदर एफर्मेशंस डाली और बार-बार पूरे दिन घर पे अफर्म करती रही कि ये लोग समझ गए हैं और अब मेरी शादी के लिए बहुत समझदारी से चल रहे हैं। मुझे सामने से आ कर के ही ये लोग मेरे मन की बात बोल रहे हैं। और मेरे साथ ये एक हफ्ते बाद हुआ। मैं सिर्फ 3 दिन ही एफर्मेशन कर पाई थी, लेकिन मैं लव वाइब्रेशन भेज रही थी। और जैसे ही मैंने एफर्मेशंस बंद कर दिया और लव वाइब्रेशन सिर्फ भैया को आदत में ही भेजती रही, मेरे भैया मेरे पास आए और उन्होंने मुझे सॉरी बोला और उन्होंने मेरे गाल पर हाथ लगा के कहा, इसी पर मैंने थप्पड़ मारा है, तू भी मुझे थप्पड़ मार दे खींच करके, लेकिन I am so sorry, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। गांव में होता है ऐसा, अब हम शहर में आ गए हैं, यहाँ रहने लग गए हैं, तू इतनी अच्छी है पढ़ाई में और तू पढ़ना भी चाहती है। मैं तो चाहता हूँ कि आगे जा कर के तू अपनी खुशी से, अपनी मर्ज़ी से जहाँ तू चाहती है और अगर तुझे कोई पसंद आए वहाँ पर भी चाहती है, और अगर हम तुझे कोई लड़का दिखाएं, अगर तुझे पसंद आए तो तू मना भी कर सकती है। मैं तेरी शादी 2 से 3 साल तक होने ही नहीं दूंगा। अब तू टेंशन मत लियो, तेरा भाई खड़ा है। और उसी दिन उन्होंने पापा को भी जा कर के बोल दिया कि अगर ये बहुत भारी लग रही है तो मैं इसको बाप बन करके पाल लूँगा, लेकिन आज के बाद 3 साल तक अगर किसी ने भी इसका नाम लिया शादी को लेकर के तो उसी दिन इसको घर से लेकर के जाके कहीं और रख दूंगा। इसलिए अब मुझे भाई और बाप दो का फ़र्ज़ निभाने के लिए मत दीजिएगा और मेरी बहन को पूरी तरह से पढ़ने का मौका दीजिएगा। हैट्स ऑफ टू you भाई, thank you so much, I love you, I love you, I love you so much, I love you so much, I love you so much, thank you so much, thank you so much. हर बहन को आपके जैसा भाई मिलना ही चाहिए। Thank you so much, thank you so much. मैं बहुत ब्लेस्ड हूँ कि यार ये मैं पढ़ पा रही हूँ, मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रही। मैं कई बार ओवरवेलम्ड हो जाती हूँ, मेरे को ऐसा लगने लगता है कि मैं कंट्रोल खो गई हूँ, मेरा खो गया कंट्रोल। ओके, मेरे भाई जब ये बोल रहे थे, मैं दीवार के पीछे रुक करके इतनी ज़ोर से रो रही थी कि मुझे लग रहा था फाइनली मेरा किसी ने हाथ पकड़ लिया है। और फाइनली जैसे कि मेरे भैया के अंदर भगवान जी घुस गए हैं और वो बोल रहे हैं। मेरे भैया इतना ज़ोर से चिल्ला चिल्ला करके सबको ये बातें बोल रहे थे। मैं तो एकदम से हैरान ही हो गई थी कि ये कैसे हुआ। मेरा मैनिफेस्टेशन ऐसे पूरा हुआ है कि इन सब का मुंह एकदम से बंद हो गया और इन्होंने जहाँ गांव में वो पक्का किया था वो भी सब का सब उसी दिन फ़ोन करके ख़त्म किया। मेरे भैया ने बोला कुछ नहीं चाहिए वापस उनसे, उनको बोलो जो भी दिया है हमने अपनी लड़की के सर के ऊपर से उतार करके दे दिया है और उनसे ये भी कहा कि दुआ करना कि ये बहुत तरक्की करे, इसको बहुत सारी सफलता मिले और ये खुश रहे और आप भी बहुत अच्छी जगह अपने बेटे की शादी कर दीजिएगा। मैं एकदम से हैरान थी। मैंने फिर उस लड़के के लिए भी प्रेयर की जिसे मैं जानती तक नहीं थी और ये लोग शादी पक्की करके आ गए थे और मैं बहुत अच्छा और हल्का फ़ील कर रही थी। मेरे घर का माहौल ही चेंज हो गया, मुझे इतना प्यार मिलने लग गया। मैं सच्ची में बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि उसके बाद जो नफ़रत का माहौल था उसको ऐसे प्यार में बदलता हुआ देख करके बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है और अपने ऊपर बहुत ज़्यादा प्राउड हो रहा है कि अच्छा हुआ मैंने उस वक्त उस सारी चीज़ों को भगवान का इशारा समझ करके कर दिया और देखिए आज रिज़ल्ट कितना अच्छा आ गया है। Thank you so much. अब मैं पढ़ पाऊँगी अपनी मर्ज़ी का और बहुत सारी एजुकेशन लेकर के लाइफ में आगे बढ़ूँगी। Thank you so much दीदी, मुझे ब्लेस कीजिएगा। Thank you so much, आपने मेरी बहुत मदद की है इतनी तकलीफ़ के टाइम पर। आपके वीडियोज़ हमेशा एक दोस्त की तरह मेरे साथ रहे। Thank you. I love you. <laughs> Thank you. आपने बीच-बीच में ना मेरे को स्टोरी में से पूरा ना वो कर दिया, कहीं का कहीं, कहीं का कहीं घुमा दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच यार। आप जैसी सक्सेस स्टोरी जब मैं पढ़ती हूँ ना, मेरे दिल को ना, मेरी आत्मा को ना शांति मिल जाती है और इस शांति को मुझ तक देने के लिए और पता नहीं कितने लोगों को इसको सुन के शांति मिलेगी, उस हर आत्मा को शांति देने के लिए ना दिल से धन्यवाद। मैं दिल से आपका धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आपने इसे शेयर किया और आपने बहुत अच्छे से लिख करके हमें एक एक बात बताई है, उसके लिए दिल से थैंक यू. तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपको होपोनोपोनो प्रेयर करनी है, कीजिए। आपको नहीं पता कि आपको कहाँ से गाइडेंस मिल रही है। आपके एंजल्स आपको हेल्प कर रहे हैं, आपके डिवाइन आपको हेल्प कर रहे हैं, आपका इनर आपको हेल्प कर रहा है बेसिकली। तो वो सारी की सारी गाइडेंस को लेते जाएँ और उसको चुपचाप फॉलो करते जाएँ। आप देखिएगा कि आप कितनी जल्दी और कितनी तेज़ी से अपनी सारी चीज़ों को बदल करके रख सकते हैं। तो हो सकता है इनका ये वीडियो आपके लिए कोई मैसेज रूप में हो, आप भी ये ट्राई करके देख सकते हैं। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप इंटरेक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.